नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ज्योति और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेरे इस YouTube channel में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, ये एक आम और बहुत कॉमन बीमारी है। हर किसी दूसरे व्यक्ति में हम देखते हैं कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है। इसका कारण है आपकी रॉन्ग लाइफस्टाइल। तो इस कोलेस्ट्रॉल को मैनेज करना है, इस कोलेस्ट्रॉल की मैनेजमेंट के लिए एक Adel का ड्रॉप आता है, Adel 28 ड्रॉप। तो उस ड्रॉप के बारे में डिटेल में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ये ड्रॉप आपको कैसे इस्तेमाल करना है, कितने दिन के लिए आपका कोलेस्ट्रॉल ठीक हो जाएगा, कितने दिन में आपका कोलेस्ट्रॉल ठीक हो जाएगा, इसके बारे में डिटेल में हम जानकारी पाने वाले हैं। लेकिन इसलिए अंत तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। और इससे पहले अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज कर दीजिएगा। साथ ही में मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। और अगर आपको डिटेल में ऑनलाइन कंसल्टेशन करना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, उस पर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं और हम ऑनलाइन कंसल्टेशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं ये जो कोलेस्ट्रॉल 28 ड्रॉप है, कोलेस्ट्रॉल मैनेजमेंट ड्रॉप है, इसके बारे में। ये जो ड्रॉप है इसमें क्या होता है कि जब आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, कोलेस्ट्रॉल दो प्रकार के होते हैं, फैट दो प्रकार के होते हैं, यानी कि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन और लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, यानी कि बैड और गुड कोलेस्ट्रॉल। तो इसमें जो गुड कोलेस्ट्रॉल रहता है वो है हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, जो आपका नॉर्मल होना चाहिए, 60 तक होना चाहिए। अगर वो 60 के ऊपर कम हो जाता है, यानी कि 60 के नीचे आ जाता है, कम हो जाता है, तो आपका कोलेस्ट्रॉल मैनेज नहीं हो पाता है और जिसके कारण आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ते ही रहता है। कोलेस्ट्रॉल में आता है लिपिड और आपका ट्राइग्लिसराइड। जब आपका ट्राइग्लिसराइड 150 यानी कि 150 के ऊपर जाता है, रक्त लेकर जाने का काम जो रक्तवाहिनी करती है, तो उसमें क्या होता है कि उसकी जो दीवारें होती है उस दीवारों पर फैट जो है वो जम जाता है, ट्राइग्लिसराइड जो है वो जम जाता है, जिसके कारण ये जो रक्त प्रवाह अच्छी तरीके से होना चाहिए वो नहीं होता है, क्योंकि उसकी डायमीटर कम हो जाता है, उसमें ब्लड जो है वो अच्छी तरीके से बह नहीं पाता है और उसके बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलते हैं। यानी कि अगर आपकी रक्तवाहिनी नैरो हो गई है, छोटी हो गई है, जिससे ब्लड आगे की तरफ नहीं जा पा रहा है जितना जाना चाहिए, जिसके कारण आपके ऑर्गन्स को ब्लड अच्छी तरीके से सप्लाई अच्छी तरीके से नहीं मिलता है और उनमें तरह तरह के प्रॉब्लम्स, उनके डिसफंक्शंस होने के प्रॉब्लम आपको देखने को मिलते हैं। ज़्यादातर इसकी परेशानी आपके दिल पर होती है, आपके हार्ट पर होती है, जिसको हम बोलते हैं मायोकार्डियल इन्फेक्शन, यानी कि हार्ट अटैक आपको आता है। तो वैसी परेशानियों को अगर रोकना है तो आपको कोलेस्ट्रॉल मैनेज करना ही पड़ेगा, आपको आपका कोलेस्ट्रॉल कम करना पड़ेगा, जिसके कारण आपका दिल मजबूत रह सके। तो इसके लिए ये Adel का जो ड्रॉप आता है 28 ड्रॉप आप जरूर इस्तेमाल कीजिए, जिसकी वजह से आपका कोलेस्ट्रॉल कम हो सकता है। तो इसमें कौन सी ऐसी होम्योपैथिक दवाइयाँ मिली हुई है जो आपके कोलेस्ट्रॉल को कम रखने का काम करती है? तो पहले मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है साइनारा। ये जो साइनारा मेडिसिन है ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जो आपके लीवर और गॉल ब्लैडर पर काम करती है। आपके लीवर का काम होता है मेटाबॉलिज्म का, गॉल ब्लैडर का काम होता है मेटाबॉलिज्म का। ये क्या करता है कि मेटाबॉलिज्म की जो कार्य प्रणाली होती है, फिर मेटाबॉलिज्म जो प्रोसेस होती है उसको बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करती है और हाई लेवल पर मेंटेन करती है, जिसके कारण आपके शरीर में जो फैट जमा होने की प्रोसेस होती है वो कम हो जाती है और आपका फैट जल्दी से मेटाबोलाइज होता है और आपके किडनी के थ्रू, आपकी यूरिन के थ्रू, पेशाब के थ्रू वो जल्दी से बाहर भी आ जाता है। टॉक्सिन्स जो रहते हैं वो बाहर आ जाते हैं। तो साइनारा मेडिसिन बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है आपके शरीर में फैट को कम करने के लिए। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है इक्विजिटम। ये जो इक्विजिटम मेडिसिन है ये डाइजेस्टिव सिस्टम पर काम करती है। आपके डाइजेस्टिव सिस्टम की जो कार्य प्रणाली होती है उसमें सुधार लाती है और साथ ही में डायूरेटिक्स की तरह काम करती है, यानी कि जो भी टॉक्सिन्स होते हैं या फिर जो भी बैड टॉक्सिन्स होते हैं आपके शरीर में उसको कम करती है, जिसके वजह से आपके शरीर में जो कोलेस्ट्रॉल जमा होता है वो भी कम हो जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है लियोनर्सिस। ये जो लियोनर्सिस मेडिसिन है डायरेक्टली आपके दिल पर काम करता है, यानी कि आपके हार्ट पर काम करता है। जब आपका हार्ट जो है उसका कार्डियक रिदम बिगड़ जाता है ब्लड सप्लाई कम हो जाने की वजह से, तो ये मेडिसिन आपके दिल को शांत करती है और उसका जो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम होता है या फिर ब्लड फ्लो करने का सिस्टम होता है उसको रेगुलराइज और नॉर्मलाइज करती है और आपके दिल की जो कार्य प्रणाली होती है उसमें सुधार लाती है। साथ ही में आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करने का काम ये मेडिसिन करता है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें मिला हुआ है वो है न्यूमस बोल्डस। ये जो न्यूमस बोल्डस मेडिसिन है ये आपके गॉल ब्लैडर पर काम करता है, जिसकी वजह से गॉल ब्लैडर से जो भी सिक्रीशंस आते हैं या फिर जो भी एंजाइम्स आते हैं वो मदद करता है आपके मेटाबॉलिज्म को फास्ट करने में, मेटाबॉलिज्म में सुधार लाने के। जब जैसे ही आपका मेटाबॉलिज्म सुधरता है तो आपका जो भी लिपिड और ट्राइग्लिसराइड होता है उसका भी जल्दी से मेटाबॉलिज्म हो जाता है और वो आपकी जो रक्तवाहिनी होती है उनकी दीवारों पर जमा नहीं होता है, जिसके कारण आपको अथेरो और आर्टेरियोस्क्लेरोसिस की तकलीफें कभी भी नहीं होती है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है सॉलिडागो। ये जो सॉलिडागो मेडिसिन है ये डायूरेटिक की तरह काम करता है। आपके शरीर में जो जमा हुआ यूरिक एसिड है उसको भी बाहर निकाल देता है, जिसकी वजह से आपको गठिया की तकलीफें नहीं होती है और आपके फैट लेवल को भी कम रखने का काम ये सॉलिडागो मेडिसिन करती है। नेक्स्ट और लास्ट मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है टेरास्कैकम। ये जो टेरास्कैकम मेडिसिन है ये आपके लीवर और किडनी के फंक्शन में सुधार लाता है।
ये मेडिसिन जो है ये किडनी के थ्रू जो भी टॉक्सिन्स आपके शरीर में जमा रहते हैं उसको बाहर निकाल देता है और आपके मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है। ये मेडिसिन क्या करता है कि जब आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के बाद आपके धमनियाँ जो होती है, रक्तवाहिनी जो होती है, उसके दीवारों पर इंटरनल जो वॉल होती है उस पर जो फैट जमा रहता है, आर्टेरियोस्क्लेरोसिस की जो तकलीफें होती है उसको ठीक करने का काम ये टेरास्कैकम मेडिसिन करता है। साथ ही में आपको रोमैटिक इलनेस होती है, यानी कि रोमेटिज्म की ऑटो इम्यून डिसीजेस की जो तकलीफें होती है उसको भी ठीक करता है और आपके दिल की हेल्थ को, आपके दिल को मजबूत बना के रखने का काम ये टेरास्कैकम मेडिसिन करता है। तो ये जो सारी मेडिसिन मैंने अभी बताई ये इस Adel 28 ड्रॉप में मिली हुई है, जो मदद करती है आपके दिल की कार्यप्रणाली में सुधार लाने के लिए और आपके कोलेस्ट्रॉल को, आपके लिपिड को, आपके ट्राइग्लिसराइड को नॉर्मलाइज रखने के लिए। जैसे ही आप बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ें खाते हैं, जिन चीज़ों में ऑयल ज़्यादा होता है उन चीज़ों का सेवन आपको कम कर देना है। जैसे कि मूंगफली होती है उसमें ज़्यादा ऑयल रहता है, आपको जो पीनट्स होते हैं या फिर ड्राई फ्रूट्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा ऑयल रहता है, ऑयल की मात्रा ज़्यादा रहती है, तो उसको कम कर देना चाहिए। और जो भी ऑयली चीज़ें होती है उनको भी कम कर देना चाहिए ताकि आपके शरीर में लिपिड और ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल ना बढ़े। और आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को आपको कम रखना है और आपके गुड कोलेस्ट्रॉल को, यानी कि जो हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन होता है उसको आपको बनाए रखना है ताकि आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल कभी ना बढ़े। तो मैं आशा करती हूँ आज के वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कि कोलेस्ट्रॉल कैसे बढ़ता है और उसके लिए आपको कौन सा मेडिसिन कितने दिन के लिए लेना है। अब उसके बारे में हम बात करते हैं। तो ये जो मेडिसिन है Adel 28 ड्रॉप, इसको 10 या 15 बूंद आपको 1/4 कप पानी में डालकर दिन में 3 बार लेना है, सुबह, दोपहर, शाम। खाना खाने के आधे घंटे पहले या फिर आधे घंटे बाद भी इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं। ये मेडिसिन रेगुलर आपको 6 महीने के लिए इस्तेमाल करना है ताकि आपका कोलेस्ट्रॉल का स्तर नॉर्मल हो जाए। तो मैं आशा करती हूँ आज के वीडियो में आपको डिटेल में समझ में आ गया होगा कोलेस्ट्रॉल को आपको कैसे मैनेज करना है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए वीडियो आपको कैसे लगा और आपको और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। Thank you.
Channel subscribe करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें।